साथियो नमस्कार जहिंद मैं हूँ आपका दोस्त डॉक्टर विशेक दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता है कि मैंने अपनी प्रीविएस कुछ वीडियो में बात की है मस्टिवेशन को लेकर जिसको आप बोलते हैं हैंड सेक्स या फिर हस्त मैथून अब वहाँ पर मैंने बताया कि फायदे क्या है इससे आपकी बॉड़ी में क्या चेंजर आते हैं इसका कतन की बैक साइड क्या है नुक्सान क्या बॉड़ी में है और इसको कैसे छोड़े लेक लेकिन हम हस्त मैथून या मास्टरबेशन करें या ना करें बिंग अब मेल और दोनों के लिए जाना यह बहुत इंपॉर्टेंट है अब देखिए मैं आपको एक चीज़ बता दू मैं आपको यहाँ पर धर्म से थोड़ा सा साइड हट के लिके चलता हूं क्योंकि अगर आप धर्म को लेके चलें चाहे वो सनातन धर्म हो या फिर जो अदर धर्म या संपदाएं उनमें हस्त मैथून या मास्टरबेशन एक प्रकार से अवैद है अपराध है लेगे अगर आप साइंस को मानके चलते हैं तो साइंस जो है इसको वैलेड मानती है और साइंस के को आप कर सकते हैं कोई भी ऐसा बच्चा जो एडल्ट है और अगर उसके अंदर सेक्सिवल एक्टिविटीज या उसको सेक्स करने की इच्छा जागरत होती है तो फिर वो मास्टरबेशन कर सकता है चाहे वो एक मेल है या फिर वो एक फीमेल है यहां पर आपको किसी पार्ट बॉड़ी पर इसका कोई बैड इंपक्ट नाए देखिए दोस्तों एक सिंपल सा चीज है कि अगर आप कोई चीज एक लिमिट में करते हैं सब्सक्राइट आप वीक में वन्स वन्स वीक या फिर जो है महीने में दो से तीन बार करते हैं चार बार करते हैं तो इस कंडिशन में चार बार यह एक सही तरीका है वहीं पर अगर आप रेगुलर करने लगते हैं आज किया परसू किया हफ्ते में दो से तीन दिन किया तो ऐसा करने से आपके अंदर वीक ने साथ है कहीं न गहीं यह जो है आपकी बॉड़ी के एनरजी को वेस्ट करता है ठीक है एक सवाल आता है कि भी प्ल prone कोई क्रेंटि हैं तो इसका इंसर है बिलकुल नहीं है उसनों एक अलग प्रोसेजरा बनता हैं और बलेड डुसरे से बनता है ऌबनता है और आपके बॉन मेरो में रमें बनता है ठीक है तो यह कुछ मेसं से में मैंने क्लियर किया है दियहान रहे कि कु कोई business impact नहीं पड़ेगा सती साथ यंग एज में आपकी डाइट अच्छी होनी चाहिए वह ज्यादा important है अब आपकी डाइट बहुत कम है और आप करेंगे तो जाहिट सी बात है कि आपकी बाड़ी वीक तो होगी होगी तो आप सभी को बेसिक आइडिया मिल गया होगा फिलाल के लिए मैं आपका बहुत अधिक समय नहीं लूँगा इस वीडियो में तहीं आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धने बात हैंगे सो मच जाहिंद